हेलो दोस्तों, नमस्कार, कैसे हैं आप सभी। Chemistry के सौ मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ऑल exams के लिए महत्वपूर्ण है। RRB, NTPC, GRUP-DSSC, CGL, bank, police, patwari, UPSC, all exams के लिए सौ मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। पार्ट सेवन है ये। Part-1 से 6 तक आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वो भी वीडियो देखें और ये वीडियो एंड तक देखें और कमेंट में बताएं आपके कितने राइट हो रहे हैं। अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो वीडियो को एंड तक जरूर देखें, स्किप ना करें। स्किप करोगे तो आपके कोई फ़ायदा नहीं है। और कमेंट में बताना आपके कितने राइट हो रहे हैं। Subscribe ना हो, चैनल को Subscribe नहीं किया तो Subscribe करें और बेल आइकन प्रेस करें जिससे आपको लेटेस्ट वीडियो मिलता रहे। अगर आपको पीडीएफ प्राप्त करना है तो Deva study point I Q Telegram channel join करें। एक नंबर क्वेश्चन हो जाएगा आपका, पेट्रोल से लगने वाली आग के लिए किस प्रकार के अग्निशामक का प्रयोग किया जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सारे एंड तक देखना है। इसमें राइट हो जाएगा झाग वाला, कौन सा, ए ऑप्शन राइट हो जाएगा इसमें। दो नंबर आपका हो जाएगा, सोडियम के टुकड़े को यदि पानी में डाला जाए तो वह है, तो वह क्या होगा, तैरता हुआ जलने लगेगा। सोडियम के टुकड़े को यदि पानी में डाल दिया जाए तो वो जल जलने लगेगा और तैरता वह पानी में तैरता रहेगा पानी में, ठीक है। अगला आपका हो जाएगा थ्री नंबर क्वेश्चन, आजकल सड़क की रोशनी में पीले लैंप बहुतायत से प्रयुक्त हो रहे हैं, इन लैंपों में निम्नलिखित में से किसका उपयोग करते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो राइट हो जाएगा इसमें सोडियम का करते हैं। किसका करते हैं, सोडियम का, ठीक है। अगला हो जाएगा चार नंबर क्वेश्चन, शून्य शून्य समूह में रखे गए तत्व किस नाम से जाने जाते हैं। तो राइट हो जाएगा निष्क्रिय तत्व के नाम से जाने जाते हैं, तो इसमें डी ऑप्शन राइट हो जाएगा। और फाइव नंबर क्वेश्चन होगा, लोहे का शुद्धतम रूप है, लोहे का शुद्धतम रूप कौन सा है। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो राइट हो जाएगा पिटवा लोहा। कौन सा है, पिटवा लोहा, डी ऑप्शन राइट हो जाएगा इसमें। और आपका सिक्स नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, लोहे को इस्पात में बदलने के लिए कौन सी धातु मिलाई जाती है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसमें राइट हो जाएगा निकेल मिलाया जाता है। क्या मिलाया जाता है, निकेल। सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। सेवन नंबर हो जाएगा, स्टील को कठोरता प्रदान करने के लिए भी मिलाई जाती है, स्टील को कठोरता प्रदान करने के लिए, तो राइट हो जाएगा इसमें क्रोमोमियम, क्रोमियम की मात्रा क्या हो जाएगा, डी ऑप्शन राइट हो जाएगा इसमें। अगला हो जाएगा आपका किस पदार्थ के लगाने से कटे स्थान से रक्त का बहना रुक जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो राइट हो जाएगा इसमें फेरिक क्लोराइड। क्या हो जाएगा? ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। नौ नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, निम्नलिखित में से किस धातु का प्रयोग मानव द्वारा सबसे पहले किया गया? तो राइट हो जाएगा इसमें तांबा। किस धातु का प्रयोग? तांबा धातु का प्रयोग किया था। दस नंबर क्वेश्चन होगा आपका, निम्नलिखित में से कौन धातु पीतल, कांस्य तथा जर्मन सिल्वर इन सभी में उभय घटक के रूप में विद्यमान है? तो राइट हो जाएगा इसमें तांबा। क्या हो जाएगा? तांबा। ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। अगला हो जाएगा आपका ग्यारह नंबर क्वेश्चन, क्लोरो सॉरी क्लोरीमीटर बनाया जाता है, कैलोरीमीटर बनाया जाता है, तो आपका राइट हो जाएगा इसमें तांबा से। किससे बनाया जाता है कैलोरीमीटर? तांबा से बनाया जाता है। सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। बारह नंबर क्वेश्चन होगा, तड़ित चालक निर्मित होते हैं, तड़ित चालक निर्मित होते हैं, तो राइट हो जाएगा इसमें तांबा से। किससे होता है? तांबा से। बी ऑप्शन राइट हो जाएगा इसमें। अंडे का बाहा खोल प्रमुखतः किसका बना होता है? तो राइट हो जाएगा तेरह नंबर में कैल्शियम कार्बोनेट का बना होता है। ए ऑप्शन राइट हो जाएगा इसमें। अगला हो जाएगा आपका, वायु में थोड़ी देर रखने पर किसी धातु के ऊपर हरे रंग के बेसिक कार्बोनेट की परत जम जाती है, तो वह धातु है। कौन सी धातु है वह? तो राइट हो जाएगा इसमें तांबा धातु है। कौन सी धातु है? तांबा। तांबा के सारे क्वेश्चन आ गए हैं इसमें, तो आपको याद कर लेना है, सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। नमकीन पानी लोहे के पाइप को जंग लगाकर चटका देते हैं, तो इस प्रकार को कहते हैं, तो इस प्रकार को क्या कहते हैं? तो इसमें राइट हो जाएगा संक्षारण है, संक्षारण। डी ऑप्शन राइट हो जाएगा इसमें। अगला हो जाएगा सोलह नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसमें किससे टेप रिकॉर्ड की टेप लेपित रहती है? तो सोलह नंबर में आपका राइट हो जाएगा फेरोमैग्नेटिक चूर्ण। क्या हो जाएगा? ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। और सत्रह नंबर क्वेश्चन होगा, निम्न में से कौन सा धातु अमलगम नहीं बनाता है? तो राइट हो जाएगा इसमें लोहा। कौन सा धातु है? लोहा धातु है। ठीक है, अठारह नंबर हो जाएगा, सोना को कठोर बनाने के लिए उसमें क्या मिलाया जाता है? तो राइट हो जाएगा तांबा मिलाया जाता है। क्या? तांबा। डी ऑप्शन राइट हो जाएगा। और उन्नीस नंबर क्वेश्चन होगा, शुद्ध सोना होता है, शुद्ध सोना होता है, तो राइट हो जाएगा चौबीस कैरेट। ठीक है, डी ऑप्शन राइट हो जाएगा। पारा का निष्कर्षण निष्कर्षण किया जाता है, तो राइट हो जाएगा इसमें सिनेबार से। किससे? सिनेबार से। सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। और ट्वेंटी वन नंबर हो जाएगा, निम्न में से कौन एक द्रव्य धातु है? तो ट्वेंटी वन में राइट हो जाएगा मरकरी है। क्या है? मरकरी। बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। और ट्वेंटी टू नंबर, निम्न में से कौन सामान्यतः ताप पर द्रव है? तो राइट हो जाएगा पारा। क्या है? पारा। डी ऑप्शन राइट हो जाएगा।
मरकरी को किस धातु के पात्र में रखा जाता है? तो राइट हो जाएगा लोहा, ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। 24 हो जाएगा, सीसा का निष्कर्षण मुख्यतः किस अयस्क से किया जाता है? तो राइट हो जाएगा 24 में एक गेल, गेलना, क्या हो जाएगा? ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। 25 नंबर क्वेश्चन होगा, वाहनों से उत्सर्जित धुएं में किसकी उपस्थिति से प्रदूषण होता है? तो राइट हो जाएगा 25 में बी ऑप्शन राइट हो जाएगा, सीसा। क्या हो जाएगा? सीसा, बी ऑप्शन राइट हो जाएगा इसमें। अगला हो जाएगा आपका 26 नंबर क्वेश्चन, संचायक बैटरी में निम्नलिखित में से कौन सी धातु का प्रयोग किया जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, तो राइट हो जाएगा इसमें सीसा। क्या हो जाएगा? ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। अगला हो जाएगा 27 नंबर, निम्नलिखित में से किसे भविष्य का धातु कहते हैं? तो राइट हो जाएगा इसमें लोहा। भविष्य का धातु कौन सा है? सॉरी टाइटेनियम। 27 में आपका राइट हो जाएगा टाइटेनियम, भविष्य का धातु टाइटेनियम होगा। ठीक है, 28 नंबर होगा, नाभिकीय रिएक्टर की रचना के लिए अनिवार्य तत्व है, तो राइट हो जाएगा इसमें जिरकोनियम। क्या हो जाएगा? बी ऑप्शन राइट हो जाएगा इसमें। और अगला हो जाएगा 29 नंबर, वायुयान निर्माण में निम्न में से कौन सी धातु प्रयुक्त होती है? तो राइट हो जाएगा इसमें पैलेडियम। क्या हो जाएगा? ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। 30 नंबर हो जाएगा, निम्न में से कौन सी धातु कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में होती है? तो राइट हो जाएगा गेली, गैलियम। क्या हो जाएगा? गैलियम, डी ऑप्शन राइट हो जाएगा इसमें। 31 हो जाएगा, सफेद स्वर्ण के नाम से जाना जाता है, तो राइट हो जाएगा इसमें। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो राइट हो जाएगा इसमें प्लेटिनियम। क्या हो जाएगा? प्लेटिनियम, ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। निम्न में से कौन कठोरतम धातु है? इनमें से कौन सी है जो कठोरतम धातु है? तो राइट हो जाएगा इसमें प्लेटिनम, डी ऑप्शन राइट हो जाएगा। 33 हो जाएगा, निम्नलिखित में से कौन सी धातु रोशनी के बल्बों के फिलामेंट्स के रूप में प्रयुक्त होती है? तो 33 में राइट हो जाएगा टंगस्टन, सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। 34 हो जाएगा, विद्युत बल्ब का तंतु किसका बना होता है? तो 34 में राइट क्या हो जाएगा? टंगस्टन ही हो जाएगा, बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। आज सारे धातुओं के क्वेश्चन आपको याद कर लेने हैं, वीडियो को एंड तक देखते रहना। ग्लोबल वार्मिंग के लिए उत्तरदायी गैस है, इंपॉर्टेंट है, तो इसमें राइट हो जाएगा कार्बन डाइऑक्साइड। क्या हो जाएगा? बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। 36 नंबर होगा, सौर सेलों में प्रयुक्त होने वाली मुख्य पदार्थ कौन सा? मुख्य पदार्थ कौन सा है? तो राइट हो जाएगा इसमें सिलिकॉन है, ए ऑप्शन राइट हो जाएगा।
आपको वीडियो को रोककर आपको कमेंट में बताना है आपके कितने राइट हैं। थर्टी सेवन हो जाएगा, ट्रांजिस्टर बनाने में आमतौर पर किसका इस्तेमाल किया जाता है? तो राइट हो जाएगा सिलिकॉन का, डी ऑप्शन राइट हो जाएगा इसमें। और थर्टी एट हो जाएगा, कृत्रिम हीरा के नाम से जाना जाता है किसको? तो थर्टी एट में राइट हो जाएगा सिलिकॉन कार्ब कार्बाइड को, ए ऑप्शन राइट हो जाएगा इसमें। अगला आपका हो जाएगा क्वेश्चन थर्टी नाइन नंबर, हाइड्रोजन में हाइड्रोजन के रेडियो सक्रिय समस्थानिक को कहते हैं, तो इसमें राइट हो जाएगा ट्राइटियम। क्या हो जाएगा? सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। फोर्टी नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, निम्नलिखित धातु में से कौन सी धातु नमक के तनु अम्ल की क्रिया से हाइड्रोजन गैस नहीं देती? तो राइट हो जाएगा सी यू. क्या हो जाएगा? बी ऑप्शन राइट हो जाएगा इसमें। अगला हो जाएगा, हाइड्रोजन को वायु में जलाने पर प्राप्त होता है, क्या होता है? तो हो जाएगा जल, सी ऑप्शन राइट हो जाएगा इसमें। फोर्टी टू नंबर हो जाएगा, वनस्पति घी के निर्माण में कौन सी गैस प्रयुक्त होती है? फोर्टी टू, तो राइट हो जाएगा हाइड्रोजन, बी ऑप्शन राइट हो जाएगा इसमें। फोर्टी थ्री हो जाएगा, आयतन के अनुपात में जल में हाइड्रोजन व ऑक्सीजन का अनुपात होता है, तो फोर्टी थ्री में राइट हो जाएगा दो अनुपात एक, बी ऑप्शन राइट हो जाएगा इसमें, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फोर्टी फोर हो जाएगा, भार के अनुपात में जल में हाइड्रोजन व ऑक्सीजन का अनुपात होता है, तो राइट हो जाएगा एक पॉइंट आठ, एक अनुपात आठ, सॉरी एक पॉइंट नहीं, एक पॉइंट अनुपात आठ है, ए ऑप्शन राइट हो जाएगा फोर्टी फोर में। फोर्टी फाइव नंबर हो जाएगा, भारी जल को खोज किसने की? भारी जल की खोज किसने की? तो राइट हो जाएगा इसमें एच यूरे ने। किसने की? बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। फोर्टी सिक्स हो जाएगा, क्वार्ट्ज किससे बनता है? तो फोर्टी सिक्स में आपका राइट हो जाएगा कैल्शियम सिलिकेट से बनता है, डी ऑप्शन इसमें राइट हो जाएगा। ठीक है, अगला हो जाएगा आपका फोर्टी सेवन है, पौधे नाइट्रोजन किस रूप में ग्रहण करते हैं? तो फोर्टी सेवन में आपका राइट हो जाएगा नाइट्रस के रूप में करते हैं, डी ऑप्शन राइट हो जाएगा फोर्टी सेवन में। फोर्टी एट हो जाएगा आपका, बढ़ते हुए पौधे को निम्नलिखित में से किस तत्व की सबसे अधिक मात्रा में आवश्यकता होती है? तो राइट हो जाएगा इसमें नाइट्रोजन की सबसे ज्यादा अधिक मात्रा में आवश्यकता किसकी होती है? तो नाइट्रोजन की होती है, सी ऑप्शन इसमें राइट हो जाएगा। और 49 नंबर हो जाएगा, प्रकाश रासायनिक धूम के कोहरे बनने के समय निम्न में से कौन सा गैस उत्पन्न होता है? तो 49 में राइट हो जाएगा नाइट्रोजन ऑक्साइड। क्या हो जाएगा? ए ऑप्शन राइट हो जाएगा।
अगला आपका हो जाएगा फिफ्टी नंबर, डॉक्टरों द्वारा एनेस्थीसिया के रूप में प्रयोग होने वाली हास्य गैस है, तो राइट हो जाएगा नाइट्रस ऑक्साइड। क्या हो जाएगा? बी ऑप्शन राइट हो जाएगा इसमें। और 51 नंबर हो जाएगा फास्फोरस का सबसे स्थायी अपरूप है, तो राइट हो जाएगा लाल फास्फोरस। क्या हो जाएगा? लाल फास्फोरस, सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। 52 नंबर हो जाएगा पीला फास्फोरस को सुरक्षित रखा जाता है, तो राइट हो जाएगा जल में। किसमें? जल में, सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। और 53 हो जाएगा दिया सलाइयों के निर्माण में प्रयुक्त होता है, तो 53 में राइट हो जाएगा सेलेनियम। क्या हो जाएगा? बी ऑप्शन राइट हो जाएगा इसमें। 54 हो जाएगा घरेलू प्रशीतन में सामान्यतः कौन सा प्रशीतक प्रयोग में लाते हैं, तो राइट हो जाएगा अमोनिया। क्या हो जाएगा? डी ऑप्शन राइट हो जाएगा इसमें। Subscribe नहीं किया तो चैनल को Subscribe कर देना। 55 नंबर हो जाएगा जल में आसानी से घुलनशील घुलनशील है, तो राइट हो जाएगा 55 में अमोनिया। क्या है? अमोनिया, जल में आसानी आसानी से घुलनशील। और 56 हो जाएगा निम्नलिखित में से कौन सा एक अनुचुंबकीय है, तो 56 में राइट हो जाएगा ऑक्सीजन है। क्या है? सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। 57 हो जाएगा निम्नलिखित में से कौन सी गैस चांदी की सतह को काला कर देती है, तो 57 में राइट हो जाएगा ओजोन गैस। क्या हो जाएगा? बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। वीडियो को लाइक कर देना सभी। टेफ्लॉन में पाया जाने वाला हेलोजन है, तो 58 में राइट हो जाएगा फ्लोरीन। क्या हो जाएगा? डी ऑप्शन राइट हो जाएगा इसमें। अगला हो जाएगा आपका 59 नंबर क्वेश्चन, एक कार बैटरी में प्रयुक्त विद्युत अपघटक होता है, तो 59 में राइट हो जाएगा सल्फ्यूरिक अम्ल, डी ऑप्शन राइट हो जाएगा इसमें। और अगला आपका हो जाएगा 60 नंबर क्वेश्चन, वह कौन सी गैस है जो स्वयं जलती है लेकिन जलने में सहायक नहीं होती तथा जो सड़े अंडे जैसी गंध देती है, तो राइट 60 में हो जाएगा हाइड्रोजन सल्फाइड। कौन सी गैस है? Hydrogen sulphide. 61 number question हो जाएगा जीवाणु को नष्ट करने के लिए निम्नलिखित में से किस गैस का प्रयोग किया जाता है, तो राइट हो जाएगा क्लोरीन। क्या हो जाएगा? बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। और 62 नंबर हो जाएगा कहाँ काम करने वाले व्यक्तियों को ब्लैक लंग रोग हो जाता है, तो राइट हो जाएगा कोयला खान, सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। अगला 63 नंबर क्वेश्चन होगा निम्नलिखित में से ऑक्सीजन मिश्रित व निष्क्रिय गैस कौन सी है जो अवरोधित श्वसन से पीड़ित रोगियों को दी जाती है, तो राइट हो जाएगा हीलियम। क्या हो जाएगा? बी ऑप्शन राइट हो जाएगा इसमें। अगला आपका हो जाएगा 64, अम्ल वर्षा वनस्पति को नष्ट कर देती है क्योंकि उसमें क्या होता है? तो राइट हो जाएगा उसमें सल्फ्यूरिक अम्ल होता है। डी ऑप्शन राइट हो जाएगा इसमें, आपका राइट हो जाएगा। और अगला क्वेश्चन होगा एरोसोल का उदाहरण है, तो इसमें क्या हो जाएगा? इसमें हो जाएगा धुआं, एरोसोल का उदाहरण, डी ऑप्शन राइट हो जाएगा। 66 नंबर हो जाएगा धूम कोहरा मौजूद आंख में जलन पैदा करने वाला एक शक्तिशाली द्रव्य है, तो 66 में राइट हो जाएगा पेराक्सी एसिटिल नाइट्रेट। क्या हो जाएगा? डी ऑप्शन राइट हो जाएगा इसमें। अगला आपका हो जाएगा 67 नंबर क्वेश्चन, वायुमंडल में कौन सी गैस, वायुमंडल में कौन सी गैस पैराबैंगनी किरणों को अवशोषण कर लेती है? तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो राइट हो जाएगा इसमें ओजोन गैस। क्या हो जाएगा? बी ऑप्शन राइट हो जाएगा, ठीक है। अगला आपका 68 नंबर हो जाएगा कृत्रिम वर्षा या मेघ बीजन के लिए प्राय प्रयोग किए जाने वाले रासायनिक द्रव्य कौन सा है? तो 68 में उपयोग सभी, डी ऑप्शन राइट हो जाएगा इसमें। 69 नंबर हो जाएगा हरे फलों को कृत्रिम रूप से पकाने के लिए प्रयुक्त गैस है, तो 69 में हो जाएगा एथिलीन। क्या हो जाएगा? डी ऑप्शन राइट हो जाएगा इसमें। 70 नंबर हो जाएगा निम्नलिखित में से कौन सा पीड़कनाशी ओजोन का ह्रास करता है? इंपॉर्टेंट है, तो राइट हो जाएगा मेथिली ब्रोमोना ब्रोमाइड। क्या हो जाएगा? डी ऑप्शन राइट हो जाएगा इसमें। 71 नंबर हो जाएगा एस्पिरिन साधारण नाम है, तो 71 में राइट हो जाएगा एसिटिलीन सेलिसिलेट एसिड का। क्या हो जाएगा? सी ऑप्शन राइट हो जाएगा इसमें। और निम्नलिखित में से जैव सेल कौन सा है? तो 72 में राइट क्या हो जाएगा? 72 में राइट हो जाएगा कोयला है, ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। 73 हो जाएगा गामा किरणों से क्या हो सकता है? तो 73 में क्या हो जाएगा? Gene mutation, B option right हो जाएगा। और 74 हो जाएगा एस्पिरिन का रासायनिक नाम है, तो 74 में राइट हो जाएगा एसिटिलीन सेलिसिलिक एसिड। क्या हो जाएगा? डी ऑप्शन राइट हो जाएगा। 75 नंबर हो जाएगा निम्नलिखित में से वे कौन सी गैस है जिसे एक्वालंग्स में गोताखोरों गोताखोरों द्वारा सांस लेने के लिए ऑक्सीजन में मिलाया जाता है? तो राइट हो जाएगा हीलियम। क्या हो जाएगा? सी ऑप्शन राइट हो जाएगा इसमें। भोपाल गैस त्रासदी किस गैस के कारण घटी थी? तो राइट हो जाएगा methyl isocyanate, D option right हो जाएगा इसमें। 77 नंबर होगा बारूद का मिश्रण होता है, तो राइट हो जाएगा नाइटर सल्फर और चारकोल, सी ऑप्शन राइट हो जाएगा चारकोल, ठीक है।
अगला हो जाएगा उपास्थि तथा हड्डियों के निर्माण में, निर्माण और संपोषण में आवश्यक तत्व होता है तो राइट हो जाएगा इसमें कैल्शियम। क्या हो जाएगा? ए ऑप्शन राइट हो जाएगा इसमें। 79 नंबर हो जाएगा फ्रियोन का प्रयोग निम्नलिखित में से किस रूप में किया जाता है? तो 79 में आपका राइट हो जाएगा परशीतक, डी ऑप्शन राइट हो जाएगा। अगला आपका हो जाएगा 80 नंबर क्वेश्चन, ओजोन में होती क्या होती है ओजोन में? तो राइट हो जाएगा केवल ऑक्सीजन होती है, बी ऑप्शन राइट हो जाएगा इसमें। अगला हो जाएगा 81 परशीतक फ्रेओन है, क्या है परशीतक फ्रेओन? तो राइट हो जाएगा आपका डाइक्लोरो डाइक्लोरोमेथेन। क्या हो जाएगा? ए ऑप्शन राइट हो जाएगा इसमें। 82 नंबर क्वेश्चन हो जाएगा वायुमंडल में ओजोन ह्रास मुख्यतः किया जाता है तो राइट हो जाएगा 82 में क्लोरो फ्लोरोकार्बन द्वारा। क्या हो जाएगा? सी ऑप्शन राइट हो जाएगा इसमें। अगला आपका हो जाएगा निम्नलिखित में से कौन सी गैस फलों को कृत्रिम रूप से पकाने में फलों को, तो कौन सी गैस है? तो राइट हो जाएगा 83 में इथिलीन। कौन सी गैस है? इथिलीन। ठीक है। अगला आपका हो जाएगा 84 नंबर क्वेश्चन, शरीर की कैलोरी आवश्यकता गर्मी की अपेक्षा सर्दियों में बढ़ जाती है क्योंकि अधिक कैलोरी आवश्यक है। तो 84 में आपका राइट हो जाएगा शरीर का ताप बनाए रखने के लिए क्या होता है, कैलोरी क्या आवश्यकता होती है, तो डी ऑप्शन आपका इसमें राइट हो जाएगा। ठीक है। अगला 85 हो जाएगा सिगरेट के धुएं का मुख्य प्रदूषक क्या है? तो 85 में आपका राइट हो जाएगा कार्बन मोनोऑक्साइड डाइऑक्सिन, तो आपका बी ऑप्शन इसमें राइट हो जाएगा। 86 हो जाएगा उत्प्रेरक वह पदार्थ है जो क्या है इसमें, तो राइट हो जाएगा अभिक्रिया की दर को बढ़ाता है। उत्प्रेरक वह पदार्थ है जो अभिक्रिया की दर को बढ़ाता है, बी ऑप्शन राइट हो जाएगा इसमें। 87 नंबर हो जाएगा प्रमुख वायु प्रदूषक का एक उदाहरण है, तो राइट हो जाएगा कार्बन मोनोऑक्साइड। क्या हो जाएगा? डी ऑप्शन राइट हो जाएगा। 88 नंबर हो जाएगा आपका तंबाकू का धुआं स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है क्योंकि उसमें होता है, क्या होता है? तो 88 में आपका राइट हो जाएगा, क्या हो जाएगा 88 में राइट? तो 88 में राइट हो जाएगा निकोटीन। क्या हो जाएगा? सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। अगला आपका हो जाएगा खाद्य परिरक्षण के रूप में सबसे अधिक प्रयोग होने वाला पदार्थ है, तो 89 में आपका राइट हो जाएगा बेंजोइक एसिड का सोडियम लवण, ये ऑप्शन राइट हो जाएगा। 90 नंबर क्वेश्चन होगा आपका वह जीव कौन सा है जो वायु प्रदूषण को मॉनिटर करता है? तो राइट हो जाएगा लाइकेन है। कौन सा है? लाइकेन, ए ऑप्शन इसमें राइट हो जाएगा।
ठीक है, अगला हो जाएगा 91 नंबर, ग्रीन हाउस प्रभाव के लिए मुख्यतः जिम्मेदार वायुमंडल गैस कौन सी है? तो 91 में आपका राइट हो जाएगा carbon dioxide, C option right हो जाएगा। 92 नंबर हो जाएगा निम्नलिखित में से कौन सी गैस सबसे अधिक विषाक्त है? तो 92 में आपका राइट हो जाएगा, क्या हो जाएगा 92 में? तो 92 में आपका राइट हो जाएगा निम्नलिखित में से कौन सी गैस? तो carbon monoxide, C option right हो जाएगा। ठीक है, अगला हो जाएगा 93, ओजोन परत का अवक्षय मुख्यतः किस कारण से होता है? तो इसमें आपका राइट हो जाएगा 93 में क्लोरो क्लोरोफ्लोरोकार्बन, क्या हो जाएगा? ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। ठीक है, अगला आपका 94 नंबर क्वेश्चन होगा, ऑटोमोबाइल वाहनों द्वारा निष्कासित मुख्य नुकसानदेह गैस जिससे वायु प्रदूषण होता है निम्नलिखित में से कौन सी है? तो राइट हो जाएगा इसमें कार्बन मोनोऑक्साइड, क्या हो जाएगा? बी ऑप्शन राइट हो जाएगा, ध्यान रखना बी ऑप्शन है इसमें। अगला हो जाएगा आपका 95 नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, निम्न में से कौन पौधा घर प्रभाव पर ज्यादा असर डालता है? तो राइट हो जाएगा 95 में जल वाष्प पर, क्या हो जाएगा? सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। 96 नंबर हो जाएगा, रात को पेड़ के नीचे सोने की सलाह नहीं दी जाती क्योंकि तब इसमें इससे कार्बन मोनोऑक्साइड का मोचन होता है, कम ऑक्सीजन का मोचन, अधिक ऑक्सीजन का मोचन, कार्बन डाइऑक्साइड का मोचन होता है। तो 96 में आपका क्या हो जाएगा? कार्बन ऑक्साइड का, कार्बन डाइऑक्साइड का गैस छोड़ती है, तो डी ऑप्शन इसमें राइट हो जाएगा 96 में। अगला हो जाएगा जिंक फास्फाइड का आमतौर पर प्रयोग किया जाता है, तो राइट हो जाएगा इसमें कृतनाशी के रूप में, क्या हो जाएगा? डी ऑप्शन राइट हो जाएगा इसमें। अगला हो जाएगा आपका 98, प्राकृतिक में पारिस्थितिक तंत्र में निम्नलिखित में से किस तत्व को प्रतिशत सबसे अधिक होता है? तो राइट हो जाएगा नाइट्रोजन का सबसे अधिक क्या है? नाइट्रोजन, बी ऑप्शन राइट हो जाएगा, याद कर लेना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और 99 है, वायु का मुख्य घटक है, तो राइट हो जाएगा नाइट्रोजन है, बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। ठीक है, अगला आपका नंबर क्वेश्चन होगा, बोन एस में प्रयुक्त हो, बोन एस में होता है, क्या होता है? तो कैल्शियम फास्फेट होता है, डी ऑप्शन राइट हो जाएगा। धन्यवाद दोस्तों, चैनल को Subscribe करें और बेल आइकन प्रेस करें जिससे आपको लेटेस्ट वीडियो मिलता रहे, और शेयर करें, लाइक करें। धन्यवाद।